अस्सलाम वालेकुम welcome to my YouTube channel. कैसे हो आप सब? आई होप आप लोग ठीक ठाक होंगे। मैं भी ठीक ठाक हूँ और मुझे आपसे जल्दी में दो दो बातें करनी है। आप लोग भी कहते होंगे कि मैं रोज़ ही आपसे बातें करना शुरू हो जाती हूँ, लेकिन मुझे करनी है तो फिर करनी है, मैं क्या करूँ? तो पहली बात तो मुझे आप लोगों का थैंक्स कहना है कि आपने मेरे 950 प्लस सब्सक्रिप्शन को कंप्लीट कर दिया, उसके लिए थैंक यू. और मुझे फिर आप लोगों से ये भी कहना था कि जब आप इतने लोग हो तो फिर आप लोग स्टोरीज़ को देखते ही नहीं हो, व्यूज़ क्यों नहीं देते हो? और दूसरी बात मैंने ये कहनी थी कि लिटिल एरोगेंट जो है वो ख़त्म होने वाली है, तो उसके बाद फिर हम जो दो नई हमारी स्टोरीज़ है ना उन दोनों को कंटिन्यू करेंगे। और अगर आप लोग चाहते हो, हालांकि बहुत सारी सिस्टर्स ने मुझे बोला कि मुझे वो जो दोनों स्टोरीज़ हैं वो रोज़ अपलोड करनी चाहिए, तो यार देखो मैं क्या करूँ, ऐसे तो मेरा चैनल वैसे ही कितना डाउन बेचारा जा रहा है। आप लोग देखते तो हो नहीं, व्यूज़ तो देते नहीं हो मुझे, तो फिर मैं भी उसको अपलोड करते रहूँ। यहाँ तो आप लोग देखो ना, फिर मैं भी अपलोड करूँ। एक तरफ तो आप लोग कहते हो आपको बड़ी ही पसंद है स्टोरीज़, बड़ी पसंद है, लेकिन व्यूज़ तो उसके ये घंटा नहीं आते। तो फिर आप लोग मुझे सपोर्ट करो ना, थोड़े व्यूज़ मुझे दो ना, ताकि फिर मैं भी खुशी खुशी थोड़ी और मेहनत करके सर खपा के आपके लिए तीनों स्टोरीज़ ला सकूँ। सो आई होप आप मेरी बात को समझोगे और मुझे सपोर्ट करोगे। तो चलिए आप चलते हैं हमारे लिटिल एरोगेंट के पार्ट नंबर सिक्सटीन की तरफ। तो आप हमारे विंग और वांगजी की शॉपिंग कंप्लीट हो चुकी थी और दोनों ही अपने अपने मैंशन में आ चुके थे। और वांगजी का तो मुँह ही बना हुआ था, उसकी तो मर्दाना गैरत या फिर अल्फ़ा वाली गैरत ये बात बर्दाश्त नहीं कर रही थी। चलो सही हो गया, वो विंग की खातिर साहब के सामने उसकी ब्राइड बनने को रेडी था, लेकिन ये क्या पिंक ड्रेस, अरे नहीं मैं नहीं पहनूंगा, उसने सोच लिया था। और फिर उसके शैतानी दिमाग में तूफानी आइडिया आ चुका था, हम्म देख लेना विंग, मैं भी ये पिंक वाला ड्रेस नहीं पहनूंगा। क्या सोचा था तुमने और मेरे उस ग्रैंडफादर इन लॉ ने कि वो मुझे ऐसे लड़की बना देंगे? बिल्कुल नहीं, उसने सोच लिया था और अब उसका पूरा प्लान रेडी हो चुका था। और फिर विंग भी अपनी तरफ आ चुका था और उसने अपनी सारी शॉपिंग जैसे आते ही सोफे पे फेंक दी थी। उसके ग्रैंडपा ने कहा, विंग ये तुमने क्या तमाशा लगा रखा है, जब देखो तुम्हारे रोने धोने नहीं ख़त्म होते, कभी तुम मुंह बना लेते हो, या ये वाले काम करने हैं तुमने। ग्रैनू मैं तो ऐसा ही हूँ, कैसे हो तुम? मुझे स्ट्रॉन्ग लोग पसंद है, जैसे वांग तुमने देखा नहीं वो एक मेकअप होके भी कितना स्ट्रॉन्ग है, और वो तो कितना ही बेबाक और निडर बच्चा है, कुछ भी कहने और करने से डरता नहीं है, एकदम स्ट्रेट फॉरवर्ड है। और तुम जब देखो तुम्हारे तो रोने ही नहीं ख़त्म होते।
कहीं तुम सच में अल्फ़ा हो भी कि नहीं हो? और फिर विंग ने एकदम से उन्हें देखा। हाँ ग्रैनू, वो क्या मैं सच कह रहा हूँ, अगर मुझे पता चला ना कि तुम अल्फ़ा नहीं हो फिर तुम देखना मैं बहुत ज़्यादा गुस्सा होऊँगा। और फिर अगर तुमने मुझे अपनी माँ की तरह धोखा दिया, मैं सच में अपनी जान ही ले लूँगा। मुझे बहुत ज़्यादा नफरत है, बहुत ज़्यादा ही नफरत है झूठे लोगों से। और नहीं नहीं ग्रैनू, ऐसा कुछ नहीं है, मैंने कोई झूठ नहीं बोला। हम्म सही हो गया, चलो उठाओ अपनी शॉपिंग, अब थोड़ा सा काम खुद भी कर लिया करो। हाँ हाँ उठा रहा हूँ, और जाओ अपने रूम में जाके रेस्ट करो। कल तुम ऑफिस जाओगे और फिर परसों सुबह तुम लोगों की शादी भी तो है ना। ऑफिस? हाँ तो और क्या, बिजनेस कौन संभालेगा? क्या शादी करके घर में बैठे रहोगे? चलो जाओ यहाँ से। वो उसके ग्रैनू ने उसको टांग के भेज दिया। विंग अपने रूम में आ चुका था, हाँ वही मामा वाले रूम में। और अब वो सोच रहा था क्या ही बेचारे की लाइफ हो गई है। पहले तो वो गरीब हूँ गरीब हूँ कहता रहता था, और अब जब अमीर बन गया अब भी तो बेचारे की कोई इज्जत ही नहीं थी। जिसको देखो उसे डांटे जा रहे हैं, इमोशनली ब्लैकमेल किया जा रहा है। उस छोटे से वांगजी से लेके उस बूढ़े ग्रैनू तक, जिसको देखो बस उसके इमोशनल होने का फ़ायदा उठाते हैं। मैं ऐसा क्यों हूँ, मैं कब ठीक हूँगा? गॉड प्लीज़ हेल्प मी, मुझे थोड़ा सा स्ट्रांग बना दो, एकदम पावरफुल स्पाइडरमैन जैसा बना दो, या फिर चलो बैटमैन जैसा बना दो, जिसके जैसा मर्जी, लेकिन मुझे बहुत ज़्यादा पावरफुल बना दो ताकि ये सारे जो मुझे आगे लगा के रखते हैं ना और मेरे पीछे ही लगे रहते हैं, मैं इनको ज़रा सबक सिखा दूँ। और वो इसी तरह दुआएं करता करता अब सो ही चुका था। और अब नेक्स्ट डे भी ऐसे ही गुजर चुका था। शादी की तैयारियों में विंग अपने ऑफिस पहुंच चुका था और वहां जाके उसने काम को समझा और ऑफिस स्टाफ से भी तो उसकी पहले मीटिंग हो चुकी थी और सब उसे अपने नए बॉस के रूप में स्वीकार आई मीन एक्सेप्ट कर चुके थे। और दूसरी तरफ हमारा वांगजी भी अपने कॉलेज में जा चुका था। उसने जाके अपने सारे फ्रेंड्स को बताया कि उसकी और ओल्डी की शादी होने वाली है, तो वो सब लोग ज़रूर आएंगे। और मिमी और मोमो तो कितने ज़्यादा शौक रह गए थे, हैं कैसे, ये कैसे हो गया था? अरे हाँ हाँ तुम लोग ये ऐसे क्यों कर रही हो, तुम लोग भी आना शादी पे। लेकिन हम तो छोटे हैं, हम तो आपके कॉलेज फ्रेंड भी नहीं आते। तो क्या हुआ, क्या हुआ जो तुम लोग छोटे हो और मैं कॉलेज में पहुंच गया हूँ? तुम लोग मेरी फ्रेंड्स हो ना, तुम लोग भी ज़रूर हमारी शादी में आओगे, सब लोग आना, ठीक है। और उस खड़ूस से शॉन को भी लेके आना। उसने अपने दूसरे छोटे दोस्त का नाम लिया, लेकिन वो तो दूसरे स्कूल में चला गया ना, कोई बात नहीं, उसको भी बुला लेना, सब आना, बहुत मज़ा आने वाला है। ओके ठीक है। और फिर अब शादी का दिन भी आ चुका था और विंग तो बेचारा इधर से उधर उधर से इधर भाग ही रहा था। और शादी लैंड मेंशन में होनी थी, इसलिए उसके ग्रैनू और वो भी उधर ही आ चुके थे और उसके ग्रैनू बार बार अपनी दोनों छोटी छोटी सी क्यूट क्यूट सी ग्रैंड डॉटर्स को देख के खुश हो रहे थे। वैसे चेरी तुमने अच्छा काम किया है। हाँ तुम्हारा भी कोई सहारा होना चाहिए, जब तुम और ज़्यादा बूढ़े हो जाओगे, चलो तुम्हारी बेटियाँ तुम्हारा ख्याल रखेंगी। तो मेरा बेटा कहाँ गया? कौन सा बेटा? वही वो तो मेरे पास रहने वाला ना। और वैसे भी अच्छा है तुम अपनी बेटियों को खुद संभालो और वो तुम्हें संभालें, तो विंग के ऊपर नज़र रखने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन वो अब मेरा सन इन लॉ भी तो है ना, चेरी ने अपने ससुर से कहा। तो क्या हुआ, कोई सन इन लॉ नहीं है, वो सिर्फ मेरा ग्रैंडसन है। और हाँ वांग जी मेरा सन इन लॉ है जिसको मैं लेके जा रहा हूँ। और अब अंकल चिरान चुप ही हो गए थे। वांग जी ने तो जैसे उनको किसी के आगे मुंह ही दिखाने के काबिल नहीं छोड़ा था। जिसको भी पता चलता था कि अल्फ़ा की शादी अल्फ़ा से हो रही है, वो तो अंकल चिरान को कितनी बातें सुनाता था। क्या ही मजबूरी पड़ गई थी जो कि दो अल्फाज ही आपस में शादी कर लेते, लेकिन उन्होंने यही बात कह दी थी कि भाई मॉडर्न ज़माना है, जिसको जो अच्छा लगता है करने दो, हमें क्या। और शिचन का भी तो ऐसे ही थे, क्योंकि वो तो सारी सच्चाई जानते थे, इसलिए उन्होंने भी सबसे कह दिया था कि वो अपने भाई की खुशियों की राह में बिल्कुल रुकावट नहीं बनेंगे। और आप विंग जो था अपने ब्लैक वाले सूट में बहुत प्यारा सा, हाँ क्यूट सा दूल्हा बने एकदम रेडी था। और जितने भी बिजनेस सर्कल के लोग थे वो तो बस यही देख रहे थे, अरे ये अल्फ़ा देखो तो कितना ज़्यादा क्यूट है, इनोसेंट सा लग रहा है, ये तो अल्फ़ा लगता ही नहीं है। और फिर वहाँ से ना क्यों नहीं लगता, वो मेरा दूल्हा है, वो लगे ना लगे आपको क्या, मुझे तो लगता है ना। और हाँ वो बहुत ज़्यादा इनोसेंट है, इसी वजह से तो मैं उससे शादी कर रहा हूँ, वरना तो आप लोगों को पता ही नहीं आजकल लोग कितने ज़्यादा चालाक होते हैं, कितने ज़्यादा तेज़ होते हैं। और वो इसी इनोसेंस की वजह से तो मेरे दिल में बस घुस के बैठ के निकलने का नाम ही नहीं ले रहा था। और आप सारे चुप कर गए थे वांग जी की बातें सुन के। और उसने फिर से अपने सर्वेंट को बुला के बोला, हे यू, देख नहीं रहे क्या, मेरा दूल्हा बेचारा कब से खड़ा हुआ है, जाओ उसके पास अम्ब्रेला लेके जाओ, उसे पसीना नहीं आना चाहिए, उसको थकना नहीं चाहिए, समझे तुम? क्योंकि अगर वो अभी से थक गया तो फिर रात को क्या करेगा? हैं, क्या बोल रहे हैं सारा, आप कुछ नहीं बोल रहा, जाओ जाके काम करो, मेरे आगे ज़ुबान क्यों चलाते हो, मैंने कहा था ना मेरे आगे ज़ुबान नहीं चलाया करो, जाओ यहाँ से, जल्दी से अम्ब्रेला लेके जाओ और विंग के पास खड़े हो जाओ, और अगर उसका एक बूंद पसीना टपका तो मैं तुम्हारा इधर खून काट दूंगा, चलो दफ़ा हो जाओ यहाँ से। जा रहा हूँ बाबा, हम्म बेटर। और अब वांग जी ने अपने साथ साथ अपनी दोनों छोटी सिस्टर जो कि कज़न सिस्टर थी, यानी कि विंग की बहनें, उन दोनों को भी रेडी कर लिया था। और वो उसकी कौन थी जी, ब्राइड मेड्स थी। और विंग उसको देख के शौक रह गया, ये क्या तुमने मेरी बहनों पे भी कब्जा कर लिया? हाँ तो ये मेरी बहनें हैं, वैसे भी तुम तो उधर चले गए हो ना, तो ये अब मेरी बहनें हैं, मेरी ब्राइड मेड्स हैं, और तुम तुम क्या लगे इनके? हाँ तुम तो इनके ब्रदर इन लॉ। क्या मतलब ब्रदर इन लॉ नहीं हूँ मैं, इनका ब्रदर ही हूँ। नहीं आप तुम ब्रदर इन लॉ, क्योंकि तुम उनके भैया को यानी कि मुझे ब्याह के जो लेके जा रहे हो और मैं मासूम सी लड़की की तरह तुम्हारे साथ जा रहा हूँ, तो ये तुम्हारी सालियाँ हुई और तुम इनके बहनोई। What the hell? हाँ यही हेल है, समझ लो तुम। उसने फिर से विंग बेचारे को चुप करवा दिया था और वो अपने साथ साथ दोनों अपनी छोटी सिस्टर को, एक को राइट साइड में एक को लेफ़्ट साइड में पकड़े, यानी कि उनको उनके प्राम में लटा के पकड़े इधर से उधर घूमे जा रहा था, पिंक वाला ड्रेस पहने। और कोई भी तो उसको दुल्हन समझ नहीं रहा था, लेकिन क्या ही कर सकते हैं, अगर वांग जी ने कहा वो दुल्हन है तो बस दुल्हन है, और कौन होता है जो कि उसकी बात को आगे से टाले या उसकी बात को रद्द करे। और वो अपनी छोटी सिस्टर्स के साथ इधर उधर इधर उधर बस घूम ही जा रहा था। और फिर उसने दोनों को उठा ही लिया था और उसने जान बूझ के तो उन दोनों में से किसी को भी नैपी नहीं लगवाने दी थी। उसने कहा था आंटी रहने दे, कितनी ज़्यादा गर्मी है, मैं नहीं चाहता मेरी बेचारी छोटी सी मासूम सी क्यूट सी सिस्टर्स को रैशेज़ हो जाए, मैं इनको वैसे ही कैरी कर लूँगा। और फिर क्या हुआ था, बार ही बात दोनों ने एकदम से उसके कपड़ों पे सुसु कर दी थी। ओह नो, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, मेरी बहनें हैं, सब उसकी तरफ देख रहे थे। अरे कोई बात नहीं, मेरी बहनें हैं, मैं सब कर लूँगा। वो इधर से उधर घूम रहा था और फिर उसके पापा ने उसको बुलाया, आई मीन अंकल ने उसको बुलाया था, जो कि अब होने वाले ससुर भी थे। ये क्या कर रहे हो तुम, कपड़े क्यों गंदे कर लिए? अरे कुछ नहीं अंकल, मैं पिंक ही पहनूंगा और ये मेरी सिस्टर्स ने किया, कोई बात नहीं, कोई मसला नहीं। ये कपड़े जाके चेंज करूँ, लेकिन मैं नहीं करूँगा, मुझे ग्रैनू ने बोला, उन्होंने बोला कि मैं पिंक पहनूंगा, मैं कैसे उतार दूँ। और फिर वो ग्रैनू के पास से भी गुजरा था, ऐसे ही अपने गीले गीले कपड़े उनको दिखाते हुए, ये क्या कर रहे हो तुम? कुछ नहीं ग्रैनू, वो जो आपकी ग्रैंड डॉटर, आई मीन मेरी प्यारी बहनें हैं, उन्होंने मेरे ऊपर सुसु कर दिया, लेकिन कोई बात नहीं, मैं तो इसकी और भी उनकी तरफ से ब्लेसिंग समझ रहा हूँ, ये भी समझे एक तरफ से उन्होंने मुझे दुआएं दी हैं ना, क्या मतलब है, बस ठीक हो गया अंकल, कोई मसला नहीं, जाओ ये ड्रेस चेंज करके आओ। लेकिन मैं कैसे चेंज करूँगा, मेरे पास तो और कोई है नहीं, आपने बोला था पिंक ड्रेस पहनो तो मैं पिंक पहनूंगा, मैं आपकी बात को कैसे रद्द कर सकता हूँ। ओह नो, चलो मैं अभी तुम्हारे लिए नया ड्रेस ऑर्डर करता हूँ। नहीं नहीं ग्रैनू, कोई ज़रूरत नहीं है, कोई भी ज़रूरत नहीं है, मैं यही पहन लूँगा। वैसे मेरे पास एक ड्रेस है, मैं वो पहन सकता हूँ। उसने बोला था अच्छा कौन सा ड्रेस है? और वो फिर से अंदर से एक पिंक कलर का ड्रेस निकाल के लेके आया था। हाँ ये पहन लो, लेकिन ग्रैनू ये देखें, ये तो मुझे थोड़ा सा लूज़ है ना, मैं मतलब से विंग से छोटा हूँ, वैसे अगर आप लोग चाहें तो मैं उससे अपना ड्रेस एक्सचेंज कर सकता हूँ। क्या मतलब? मतलब देखें ना, वो विंग को भी तो वो थोड़ा टाइट ही है ना, तो अगर वो मुझे दे देगा तो मैं ये उसको दे दूँगा, वैसे भी सेम उसके फुल उसके टाइप का है, उसको तो वैसे भी पिंक कलर पसंद है, तो क्या फिर मैं दे दूँ उसे? मैं ब्लैक पहन लूँगा, कोई बात नहीं, मैं मैनेज कर लूँगा। लेकिन तुम तो ब्राइड हो ना, तो क्या हुआ, कुछ भी नहीं होता, करने देना। और फिर उसने नानू की तरफ मस्कीन सी शक्ल बना के देखा, नानू समझे ना, अंकल हैं वो क्या सोचेंगे, समझे ना। और अब उनको इशारों इशारों में ये बताने की कोशिश कर रहा था कि अंकल को पता नहीं चलना चाहिए कि वो अल्फ़ा नहीं मैं गया। और फिर ग्रैंड ने कहा अच्छा अच्छा ठीक है, तुम ऐसे करो विंग को बुलाओ। उन्होंने विंग को बुलाया और विंग को बोला चलो जल्दी से कपड़े उतारो। क्या मतलब, क्यों कपड़े उतारूं? अरे देखो ना वांग जी की ड्रेस ख़राब हो गया, उसने पिंक कलर का ड्रेस मंगवाया था लेकिन वो उससे थोड़ा सा बड़ा लंबा है, तो तुम ऐसे करो तुम वो पहन लो और ये ड्रेस तुम्हें टाइट है ना, थोड़ी छोटी है, तो तुम इसे दे दो। मैं नहीं दूंगा, मैंने अपनी मर्ज़ी से ब्लैक ड्रेस सेलेक्ट किया था। विंग को तो एकदम से फिर से रोना आ गया। खबरदार जो तुम्हारी आंख से एक आंसू किया, शर्म करो तुम, एक अल्फ़ा होके एक दूल्हे होके कैसे रोए जा रहे हो, अब मैं तुम्हारा मुंह तोड़ दूंगा अगर तुमने मज़ीद कोई बात बोली तो। नानू एकदम से गुस्से से विंग की तरफ देख रहे थे। जाओ जल्दी से अपने ड्रेस चेंज करके आओ, शादी होने में बस थोड़ा सा ही टाइम है, दफ़ा हो जाए यहाँ से। उन्होंने विंग और वांगजी दोनों को डांट के भेज दिया और वांगजी ने विंग की तरफ मस्कीन से शक्ल बना के देखा, मैंने कुछ नहीं किया ऑलरेडी, वो तुम्हारी सिस्टर्स नहीं देखो मेरे कपड़े खराब कर दिए, नहीं तो मैं तो खुशी खुशी पिंक ड्रेस ही पहन रहा था। और विंग अब उसकी चालाकी के आगे क्या ही बेचारा बोल सकता था, कुछ भी नहीं। सो बेचारे को वही करना पड़ा जो ग्रैनो ने कहा था, नहीं तो फिर से उनका वही इमोशनल ड्रामा चालू हो जाता। और अब विंग बेचारा पिंक में और वांगजी ब्लैक ड्रेस में आ चुका था, यानी कि दोनों अपनी अपनी औकात में आ चुके थे। फाइनली अब शादी का टाइम होने वाला था और फिर वो दोनों प्रीस्ट के आगे खड़े हो गए। चलो जी शादी करने के लिए। अब विंग का तो दिल खा रहा था, जब उससे पूछें कि क्या उसे ये शादी कबूल है, वो तो एकदम से बोलते नहीं बिल्कुल कबूल नहीं है, इससे अच्छा शादी करने से मैं मर जाऊँ। लेकिन वो क्या ही कर सकता था, एक तरफ उसकी मामा, एक तरफ उसके अंकल, उसके फादर और दूसरी तरफ उसके ग्रैनू और शिचन का, वो सारे तो कितने अच्छे थे ना, इतना ज़्यादा प्यार करते थे, सिर्फ एक वांगजी की खातिर उनको तो दुख नहीं था दे सकता ना। सो उसने बड़ी मुश्किल से दांत पीसते हुए, नाक चढ़ाते हुए और आंखें घुमाते हुए उसने आई डू बोल दिया था और वांगजी ने भी बोल दिया था। लेकिन अब क्या, अब रिंग कौन पहनाएगा पहले? तो विंग ने कहा मैं दूल्हा हूँ, मैं पहनाऊंगा। और फिर उसने वांगजी को रिंग पहना दी, फिर वांगजी ने भी उसको रिंग पहना दी। और अब बारी थी किस करने के लिए, लेकिन पहले किस कौन करेगा? और दूल्हा तो सबकी नज़र में विंग था ना, जो कि पिंक ड्रेस में था, और दुल्हन वांगजी। और अब वांगजी उसकी तरफ शर्माई शर्माई नज़रों से देख रहा था सर झुका के। और अब विंग बेचारा क्या करे, जिसको वैसे ही इतनी ज़्यादा शर्म आती है, वो इतने सारे लोगों में वांगजी को किस ही कैसे करे। तो वो उसका सर तो वांगजी से भी नीचे झुका हुआ था। और उसके ग्रैंडपा ने बोला क्या कर रहे हो विंग, तुम तुम किस क्यों निकाल रहे हैं? ग्रैनू वो क्या मतलब है ग्रैनू है बंद करने में तुम इतना कुछ कर लेते हो और आप तुम से कुछ हो ही नहीं रहा, करो किस? मैं नहीं कर सकता। क्यों नहीं कर सकते? उन्होंने अपनी छड़ी उठाई, मैं अभी तुम्हारी बहुत ज़्यादा पिटाई करूँगा, मैं बिल्कुल लिहाज नहीं करूँगा, तुम दूल्हे हो कौन हो, समझे तुम? देखो मेरा बेचारा सामने लॉकअप से वेट किए जा रहा है, तुम्हें शर्म है कि नहीं है? चलो।
और फिर अब विंग क्या ही कर सकता था, वो आगे बढ़ा और उसने छोटी सी किस वांगजी को पकड़ के काट दी थी, बिल्कुल अपने लिप्स को बाँध रखते हुए, बस जैसे कस्टम ही पूरा किया था। और वांगजी को कितना ज़्यादा गुस्सा आया, ये क्या कर रहे हैं मेरे साथ, ऐसे कर रहे हैं। और फिर वांगजी ने आओ देखा ना था, उसने एकदम से विंग को जैसे उसके बालों से पकड़ के करीब किया और वो उसे सब के सामने जैसे भूखे शेरों की तरह कितनी वाइल्ड किस की जा रहा था और उसे छोड़ ही नहीं रहा था। और विंग की तो आंखें उधर की उधर फटी की फटी रह गई। और उसके पापा तो देख रहे थे, ये देखो ये विक्टिम है, हैं ये विक्टिम है जिसका बेचारे का रेप हुआ है और ये रेपिस्ट को कैसे भूखे शेरों की तरह किस किए जा रहा है। कोई शर्म नहीं है लोगों में, कोई शर्म है ही नहीं। मैं ये बेशर्मी नहीं देख सकता। वो उठ के चले गए। और अब ग्रैनो तो कितने ज़्यादा फ़र्क से देख रहे थे, अरे वाह वाह मेरा सन इन लॉ कितना ज़्यादा बहादुर है, चलो अच्छा हुआ एक आ गया तो दूसरा पानी है, अच्छी जोड़ी रहेगी। मेरा सन इन लॉ बहुत ज़्यादा ग्रेट है, I am proud of you my son in law, proud of you. और वो उसे दूर दूर से फ्लाइंग किसेस दिए जा रहे थे, जो कि उनके ग्रैंडसन को उनके सामने ऐसे वाइल्डली किस किए जा रहा था। और फाइनली उसने पूरा एक किस करने के बाद और सब के मुंह और आंखें बंद करवाने के बाद ही उसने विंग को छोड़ ही दिया था। और विंग का लाल चेहरा, लाल होंठ लिए और लाल ही नाक लिए गुस्से से वांगजी की तरफ देख रहा था। हो गई शादी, पड़ गया तुम्हें चैन, अब मुझे अपनी शक्ल नहीं दिखाना। उसने एकदम से वांगजी को कहा और वो दूर जाके बैठ गया था और उसने गुस्से में आके जूस समझ के फिर से वाइन पीना शुरू कर दी थी, ये सोचे बगैर कि ये वाइन है जो उसे बार बार कितना ज़्यादा जलील करवाती है, उसे सब कुछ भुला देती है। और वांगजी ये सब देख रहा था, उसने सोचा ओ नो, अगर इसने फिर से नशा कर लिया तो ये तो फिर को रात को मेरा हस्बैंड ही बन जाएगा। ओ नो, क्या करूं। वो जाके फिर से सोफे पे जाके उसके साथ ही बैठ गया और उसने उसके कंधे पर सर रख लिया, क्या पी रहे हो, जूस पी रहे हो, इधर लाओ ना मुझे भी दो। और उसने उसके हाथ से गिलास छीन लिया और वो सारा गिलास खुद ही पी गया। और फिर ग्रैनू उन दोनों की तरफ फिर से गुस्से से देख रही है, तुम क्या कर रहे हो, हैं तुम सरेआम ड्रिंक कर रहे हो। हाँ ये ड्रिंक थी ग्रैनू, मुझे तो नहीं पता चला। वांग जी फिर से मासूम बन गया, क्या मतलब तुम्हें पता नहीं चला? और हो सकता है ना, मैंने क्या बोला था कि तुम्हें अपना ख्याल रखना चाहिए, हो सकता है तुम प्रेग्नेंट हो और तुम ऐसे कैसे ड्रिंक कर सकते हो सरेआम, तुम्हें शर्म नहीं आती। वो अब वांग जी को डांट रहे थे, वो ना ना ग्रैनू, वो मुझे लगा कि वो हस्बैंड जो है ना वो तो जूस पी रहे हैं, मुझे पता ही नहीं चला, मुझे तो इतनी ज़्यादा वीकनेस फील हो रही थी, मैं तो उधर काफ से धूप में ही खड़ा था, मुझे चक्कर आ रहे थे, तो इस वजह से मुझे लगा ये जूस पी रहा है, तो मैंने बस जल्दी से मैं ले के पी लिया, मुझे पता ही नहीं था, I am sorry. क्या तुम्हें चक्कर आ रहे थे, तुम थक गए, तुमने पहले क्यों नहीं बताया?
बस मैं क्या करता, देखा ना ये कैसे मुझे वहाँ पे छोड़ के आ गया था। उसने फिर से विंग की शिकायत कर दी। नानू मैं क्या करूँ, आपने देखा इसने मेरे साथ क्या किया, कैसे इसने मुझे ट्रीट किया, सबके सामने इसने मुझे कैसे किस किया, आपने देखा ना, देखा ना, ये देखें अभी तक मेरे लिप्स कितने ज़्यादा स्वॉलन हो चुके हैं। वो उन्हें अपने होंठ दिखा रहा था। बेशर्म लड़के, बेहया, बेगैरत आदमी, तुम्हें कोई शर्म है कि नहीं है? तो उन्होंने अब विंग भी डांटना शुरू कर दिया। ग्रैनू क्या ग्रैनू है, जो काम तुम्हारे करने के हैं वो सारे काम खुद करता है, और तुम क्या एक अल्फ़ा हो के, इतने ज़्यादा डेंजरस पावरफुल अल्फ़ा हो के जो कमरे में ना जाने क्या कुछ ही करता है, तुम अपनी वाइफ को किस नहीं कर सकते, शर्म से डूब मरो कहीं जाके। ज़रूर ये सारे तुम्हारे जो हरकतें हैं और सारे तुम्हारे लक्षण हैं तुम तुम्हारे बाप से ही आए होंगे, वरना मेरी बेटी तो ऐसे बिल्कुल नहीं थी, वो तो इतनी ज़्यादा बहादुर थी, तुमने देखा वो तो लड़की हो के घर छोड़ के भाग गई थी तुम्हारे बाप के पीछे, और तुम एक लड़के हो के अपनी वाइफ को किस नहीं कर सकते, वो भी अपनी शादी पे। डूब मरो शर्म से तुम विंग। वो उन्होंने कितने ही बुरे तरीके से विंग को डांट दिया था। विंग मुंह बना के चुप करके फिर बैठ गया था। फिर आप रोना शुरू कर दोगे क्या लड़कियों की तरह? मैंने सर फाड़ देना तुम्हारा जो तुम रोए। चलो चुप करो, हैप्पी हैप्पी रहो। और अभी तो तुम लोगों ने मुझे ग्रैंड सन और बहुत सारी ग्रैंड डॉटर्स भी तो देनी है, समझे तुम? हाँ विंग ने फिर से उनकी तरफ देखा। हाँ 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 क्या होता है, बस मैंने बोल दिया ना। हाँ हाँ ग्रैनू कोई बात नहीं है, सब हो जाएगा, आप फिक्र ना करें, मैं हूँ ना, मैं किस लिए हूँ, मैं आपकी सारी ख्वाहिशें सारी फरमाइशें पूरी करूँगा। वांग जी ने कहा था और ग्रैनू फिर से जैसे उसे बड़े प्यार से देख रहे थे। देखा ऐसे होना चाहिए लड़के को, एकदम परफेक्ट, एकदम डरपोक नहीं बल्कि नटर, जो कि तुम बिल्कुल नहीं हो विंग। मुझे बहुत ज़्यादा शर्म आ रही है, बहुत ज़्यादा बुरा लग रहा है, तुम मेरे ग्रैंडसन हो।